हेलो दोस्तों, नमस्कार और स्वागत है सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल selection mentor पे। और आज हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं जो लेखपाल को लेकर के न्यूज़पेपर के थ्रू और जो अन्य माध्यमों से जो आप लोगों को जानकारी है कि लॉकडाउन के बाद एक ये बड़े बात होने जा रही है कि राजस्व लेखपाल की भर्ती जो है वो ओपन होने की संभावना पूरी पूरी दिख रही है। तो अब बच्चों में ये एक इंपॉर्टेंट बात हो गई है सभी में कि सर इसकी तैयारी कैसे करनी है। जब से ये सारी चीज़ें हुई हैं तब से बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट करके मुझसे पूछ रहे हैं, आप लोगों के लगातार कमेंट्स हमें मिल रहे हैं। तो अब मुझे ज़रूरी हो गया है कि मैं आप लोगों को बताऊं कि इसकी तैयारी कैसे होगी और इसकी इसकी जानकारी मैं आपको दूं। और इस वीडियो में आप लोग जो चीज़ें जानने वाले हैं वो है पूरा डिटेल। हालांकि पाठ्यक्रम के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप उससे भी देख सकते हैं, लेकिन इसमें भी हम पाठ्यक्रम की और विस्तार से चर्चा करेंगे, व्याख्या करेंगे कि कहाँ कहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। पुराने प्रश्न पत्रों को देख देख करके यहाँ से समीक्षा करी जाएगी, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनके बारे में हम पाठ्यक्रम के हिसाब से बताएंगे आपको, और साथ ही साथ इसकी तैयारी करनी कैसे है इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और इन तैयारियों में <clears throat> कौन सी किताबें जो हैं वो सहायक हो सकती हैं, इनके बारे में भी आज हम जानकारी आपको देंगे। <clears throat> देखिए, राजस्व लेखपाल की अगर हम बात करते हैं तो एक है राजस्व लेखपाल और दूसरा है आपका चकबंदी लेखपाल। तो 2015 में इसकी वैकेंसीज लास्ट टाइम निकली थी, 2015 में लास्ट टाइम इनकी वैकेंसीज निकली थी। और 2015 में राजस्व लेखपाल और 2015 में चकबंदी लेखपाल की वैकेंसीज जो आई थी, इन दोनों के दो शिफ्ट में पेपर हुए थे, ठीक है। चकबंदी लेखपाल का और राजस्व लेखपाल का दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, यानी दो पेपर इसके और दो पेपर इसके। ये जो चार पेपर हैं, इन्हीं चार पेपर के प्रीवियस ईयर पेपर के अकॉर्डिंग अगर एनालिसिस देखी जाए तो किस प्रकार से पेपर हुए थे और आगे जो है ये एग्जाम किस प्रकार से होगा, इसको लेकर के हम कुछ बातें आपसे क्लियर करना चाहते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा, एक एक चीज़ की बात यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप वीडियो बीच में स्किप कर देते हैं या आप बीच में बंद कर देंगे तो फिर आपको ये इस इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो कहीं ना कहीं आपसे मिस हो जाएगी और एक आप कॉमन स्टूडेंट की तरह बिहेव करते हुए अपने लक्ष्य से भटक जाएंगे। देखिए, आपको सबको मालूम है कि 5200 वैकेंसीज जो हैं वो ओपन होने वाली हैं। 5200 वैकेंसीज जो हैं <clears throat> ये पोस्ट जो है ये खाली है। तो 5200 पोस्ट को ध्यान में रखते हुए आप थोड़ी सीरियसनेस दिखाइए, इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए। उन 5200 में से आपका एक नाम हो, इसके लिए तैयारी कैसी करनी है, लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 में कैसी आने वाली है, इसका पूरा डिटेल मैंने किया हुआ है काफ़ी समय लगा करके, और फिर मैं आपके सामने इसको लेकर के आया हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेटा कि पिछले साल जो ये पिछले बार जो ये वैकेंसीज आई थी उनकी प्रेस विज्ञप्ति को अगर देखा जाए राजस्व लेखपाल की, तो ये 22 जुलाई के आसपास यहाँ पर आई थी, 21 जुलाई 22 मतलब जून जुलाई में आई थी ये वैकेंसी, ठीक है।
ये इसकी छोटी सी है, इस तरीके का नोटिफिकेशन आता है। और अगर हम पिछले हिसाब से अगर देखें तो इसमें जो एज है वो 18 से 40 साल तक आपकी एज मांगी जाती है, 18 टू 40 ईयर्स तक। और इसका जो ग्रेड पे है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ग्रेड पे जो है आपका 2000 है, जबकि जो है वेतनमान आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर दो हज़ार पाँच, पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ तक है, ठीक है। इसमें चेंजेस भी हो सकते हैं, ये 2015 का है, अब आगे जो भी आया होगा उसके अकॉर्डिंग जब आएगा तो देख लेंगे। अगर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर इंटरमीडिएट परीक्षा यानी ट्वेल्थ जो है वो मांगा गया है किसी भी स्ट्रीम से, इसमें कोई विशेष स्ट्रीम नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर अधिमानी अर्हता वगैरह जो एनसीसी वगैरह का होता है वो मिलता है, ठीक है। और इसमें ट्रिपल सी जैसी कोई बात नहीं करी गई है, लेकिन ये 2015 का नोटिफिकेशन है, आपको मैं बार बार बता दे रहा हूँ कि 2015 का नोटिफिकेशन है। 2020 के लिए नोटिफिकेशन अभी आया नहीं है, तो ये यहाँ वाला सेक्टर जो है, यहाँ वाला सेक्टर जो है, तो इन सब के लिए या ट्रिपल सी के लिए मैं क्लियरी क्लियरली कुछ नहीं कह सकता हूँ कि क्या आएगा, ठीक है। लेकिन उम्मीद है कि जो है इसी तरीके का रिक्तियों का विवरण जो है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कुछ इसी तरीके का ही रहेगा। ट्रिपल सी को लेकर के थोड़ा सा संशय हो सकता है क्योंकि राजस्व लेखपाल में ज़्यादातर काम जो है वो कंप्यूटर बेस्ड होता है, तो ऐसा माना जा सकता है, सरकार ने संस्तुति भी, मतलब विभाग ने संस्तुति भी करी थी सरकार से, तो ऐसा माना जा सकता है कि ट्रिपल सी हो सकता है कि इसमें मांगा गया हो। तो अगर जिनके पास नहीं है वो अतिशीघ्र जो है वो अप्लाई कर दें, हो सकता है कि उनको कुछ फ़ायदा मिले, और जिनके पास है तो फिर उनके लिए तो बेनिफिशियल है ही है, और बाकी जिनके पास नहीं है, जो नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए थोड़ी सी मैं दुआ कर सकता हूँ कि ट्रिपल सी इसमें ना मांगा जाए। <coughs> माफ़ कीजिएगा। आगे यहाँ पे आपको बता दूं, पिछले बार जो लेखपाल की भर्ती प्रक्रिया थी वो जो थी वो 80 अंकों की थी और इसमें 20 अंक जो है वो साक्षात्कार के हुआ करते थे। तो टोटल पेपर जो था वो 100 का था, जिसको 80 और 80 और 20 में बाइफर्केट किया गया था, ठीक है। लेकिन इस बार जो पेपर है, ये समूह गा की जो भर्तियां हैं इनके लिए सरकार ने जो ये वैकेंसीज में साक्षात्कार की जो प्रक्रिया है, इंटरव्यू की जो प्रक्रिया है उसको बंद कर दिया है। तो अब ये पेपर हो सकता है कि 100 का होगा या कितने का होगा, ये अभी जब नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें क्लियर होगा। अब राजस्व लेखपाल के जो प्रश्न थे वो 100 प्रश्न किस प्रकार से पूछे गए थे, वो इस प्रकार से थे। सामान्य हिंदी के 25 क्वेश्चन और 20 अंक के, इसी तरीके से गणित के 25 क्वेश्चन और वो भी 20 अंक के, इसी प्रकार से सामान्य ज्ञान के 25 क्वेश्चन वो भी 20 अंक के, और ग्राम समाज यहाँ पर एक सब्जेक्ट आता है जिसमें ग्रामीण परिवेश से संबंधित कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके भी 25 क्वेश्चन और 20 अंक के थे। इस प्रकार से देखा जाए तो 100 क्वेश्चंस थे आपके रिटर्न में और यहाँ पर 80 मार्क्स जो था वो रिटर्न का था और जो 20 मार्क्स है ये आपका इंटरव्यू का है। इस तरीके से क्वेश्चन पेपर किया गया था। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि क्योंकि इंटरव्यू हट गया है तो ऐसा मुझे लगता है कि हो सकता है कि अब यहाँ पे प्रश्नों की संख्या हो सकता है कि सौ ही सौ रखी जाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो अंक हैं वो बीस बीस अंक हैं तो इसको पच्चीस पच्चीस अंक कह सकते हैं, या फिर हो सकता है कि एक, एक, एक पांचवा पेपर जो है वो जोड़ा जाए बीस अंक का, जो कि रीजनिंग का भी हो सकता है, ऐसी होने की संभावना हो सकती है।
अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, कुछ मालूम नहीं है इस तरीके का। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि सब्जेक्ट्स ये ज़रूर आएंगे, हिंदी, गणित, सामान्य और ग्राम समाज से संबंधित क्वेश्चन वो ज़रूर आएंगे। ऐसी होने की संभावना मतलब बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमेशा इस तरीके का यूपी ट्रिपल एस सी में ये सब्जेक्ट ही आते हैं, इसी प्रकार के सब्जेक्ट यूपी ट्रिपल एस सी हमेशा देता है। अच्छा, एक बात और क्लियर क्लियर कर देता हूँ मैं यहाँ पर कि अभी तक ये लेखपाल की भर्ती प्रक्रिया इसलिए भी रुकी हुई थी कि समझ में नहीं आ रहा था कि इसे राजस्व विभाग जो है वो रेवेन्यू ऑफिस जो है वो ये खुद ये भर्ती कर, कराना चाह रहा था, लेकिन अभी यूपी ट्रिपल एस सी कराएगा इसे, यूपी ट्रिपल एस सी कराएगा या रेवेन्यू ऑफिस कराएगा, ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई है कि भर्ती प्रक्रिया जो है वो यूपी ट्रिपल एस सी कराने वाला है। तो अब जो रोड़े हैं वो जो है वो समाप्त हो गए हैं। सरकार के बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग जो भी हो रही थी विभाग को लेकर के वो सब क्लियर हो गई हैं और इसीलिए वैकेंसी के बिल्कुल क्लियर कट बात बोल दी गई है। अच्छा, राजस्व लेखपाल की तरह चकबंदी लेखपाल भी आता है, लेकिन उसका परीक्षा का जो कार्यक्रम है वो थोड़ा सा अलग होता है। उसमें भी सब्जेक्ट यही होते हैं, लेकिन प्रश्नों की संख्या थोड़ी ज़्यादा होती है और अंक जो है वही बीस बीस है यहाँ पर, ठीक है। तो अस्सी क्वेश्चन, अस्सी नंबर के लिए एक सौ साठ क्वेश्चन यहाँ पर होते हैं चकबंदी लेखपाल में, जबकि केवल राजस्व लेखपाल में अगर आप यहाँ देख रहे थे तो सौ क्वेश्चन अस्सी नंबर के थे, ठीक है। तो केवल इतना सा अंतर है, बाकी सारी चीज़ें वही हैं। दो घंटे का पेपर यहाँ पर भी है और वहाँ पर भी है। अब यहाँ पर जो भी, चाहे वो चकबंदी लेखपाल हो चाहे राजस्व लेखपाल हो, उन सब में परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है, हालांकि उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप इनको देखेंगे अगर तो मैं पूरा डिटेल करके दे देता हूँ हिंदी में क्या क्या चीज़ें आई थी। राजस्व में इसके हिंदी के पच्चीस क्वेश्चन जैसा कि और चकबंदी के चालीस क्वेश्चन, तो हमें राजस्व से मतलब है। तो इसमें उम्मीदवारों को हिंदी भाषा का ज्ञान अच्छी तरीके से होना चाहिए, इसकी समझ, लेखन योग्यता अच्छे से होनी चाहिए, इसके प्रश्न पूछे जाएंगे। अब क्वेश्चन आता है कि हिंदी जो है वो किस लेवल की पूछी जाएगी। तो हिंदी जो है वो आपकी उसका जो लेवल है वो हाई स्कूल परीक्षा लेवल का हो सकता है, हाई स्कूल लेवल का हो सकता है, यहाँ पर ये ध्यान रखना है। तो बहुत ज़्यादा कठिन हिंदी नहीं आने वाली है, लेकिन महत्वपूर्ण है कि आप इसको बहुत ज़्यादा सरल भी ना माने। टॉपिक जो है इसमें कवर हो रहे हैं वो अलंकार, रस, समास, विलोम, प्रत्यय, तत्व, तत्सम, पर्यायवाची, संधियां, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, शब्द निर्माण, लोकोक्तियां, मुहावरे, वाक्य संशोधन, लिंग, वचन, कारक, काल, वर्तनी, त्रुटि संबंधित और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन और भी अनेकार्थी शब्द वगैरह ये सब पूछे जाएंगे। और ये सब जो है आपको तैयार करना है इनके क्वेश्चंस। अभी मैं आपको दिखाऊंगा आगे कि इनसे किन, किन, किन सेक्टर में ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, किससे कितने पूछे गए हैं, तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। पूरा वीडियो देखते रहिए, बिल्कुल भी परेशान नहीं होइए, पूरा वीडियो देखते रहिए। आपको सब डिटेल हम देने वाले हैं, कैसे इसकी तैयारी होगी, कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, इससे कि आपको अंदाज़ा लग सके कि आपको ये कितना पढ़ना है, कितना समय आपके पास में बचा है और उसके अकॉर्डिंग कितना आपको पढ़ना है, ठीक है। अब जो पीछे जो चार पेपर हुए, इन चार पेपर के अलग अलग शिफ्ट में अगर देखा जाए, देखिए जैसे चकबंदी लेखपाल है, चकबंदी लेखपाल इवनिंग शिफ्ट है, फिर राजस्व लेखपाल है, राजस्व लेखपाल इवनिंग शिफ्ट है। इनके अकॉर्डिंग यदि अगर हम देखें तो यहाँ पे मैं आपको <clears throat> इतना बताना चाहता हूँ कि जो कारक से संबंधित है, देख सकते हैं आप इसमें टोटल मिला करके यहाँ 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 अगर देखा जाए तो चार क्वेश्चन आपको कारकों से मिल रहे हैं, संधि से आपको तीन तीन छः एक सात और एक आठ क्वेश्चन आपको संधि से मिल रहे हैं। समास से देखा जाए <clears throat> तो चार तीन सात क्वेश्चन समास से मिल रहे हैं आपको। लिंग से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, अव्यय से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, पर्यायवाची से तीन तीन छः दो आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। रस से आप देख रहे हैं चार क्वेश्चन आ रहे हैं, पांच क्वेश्चन आ रहे हैं आपके। छंद से एक दो क्वेश्चन आया है, अलंकार से एक दो क्वेश्चन आया है, क्रिया से एक दो क्वेश्चन आया। तो आप देख सकते हैं हर सेक्टर में आपको पता चल रहा है कि किस, अब देखिए इसको करने का मतलब ये नहीं है कि अब यहाँ से कम क्वेश्चन आए हैं तो कम ही आएंगे, लेकिन थोड़ा एक मोटा तौर पे अंदाज़ा लगा सकते हैं। ऐसा कोई भविष्यवाणी नहीं करी जाती कि प्रीवियस ईयर पेपर दे, लेकिन फिर भी आपसे अंदाज़ा लग जाता है आपको कि क्या आने वाला है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि पर्यायवाची बहुत सारे आप, आपको याद करने चाहिए, संधि आपको बहुत अच्छे समझ में आनी चाहिए, समास आपको बहुत अच्छे समझ में आना चाहिए, ये सब बड़े बड़े रस जो है आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, कारक आपको अच्छे से समझ, यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। और आप चिंता न करिए, ये सारी चीज़ें मैं एक एक करके, मैं खुद इनमें से सारी चीज़ें एक एक करके आपको क्लियर करा दूंगा, मैं पूरा पढ़ाने का प्रयास करूंगा। और आप विश्वास रखिए, यकीन रखिए, जितना मैं पढ़ाऊंगा उससे बाहर आने की संभावना बहुत ही कम होगी। एकदम जैसे डेटॉल में होता है ना, पॉइंट वन परसेंट केवल कीटाणु रह जाते हैं, बस उसी तरीके से ninety nine point nine nine percent हम आपका पूरा कराएंगे। एक परसेंट जो है आपका रह जाए, पॉइंट वन परसेंट रह जाता है, तो ये तो ईश्वर के भरोसे है भाई कि ये बलवती है या ये बलवती है, ये तो देखा जाएगा। कर्म करना अपने हाथ में है। काल और भी देखिए यहाँ पर काल से संबंधित जो है इससे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, वर्णमाला से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे है ना, दो क्वेश्चन यहाँ से पूछा रहा है, दो क्वेश्चन यहाँ आपको यहाँ से पूछा जा रहा है। वाक्य वर्तनी से देखिए कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पंद्रह और चार उन्नीस, करीब करीब नाइनटीन क्वेश्चन जो है आपको यहाँ से देखने को मिल रहे हैं। वाक्य व्यवस्थित क्रम में अगर देखा जाए, वाक्य व्यवस्थित क्रम में अगर देखा जाए तो तीन दो पांच क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलते हैं। अपघटित अपठित गद्यांश जो है उसे दो क्वेश्चन, रचना एवं रचनाकार से ये बहुत ही बड़ा मतलब सेक्टर एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ से भी बहुत अच्छे से क्वेश्चन आ रहे हैं, चौदह क्वेश्चन करीब यहाँ से आ रहे हैं, बहुवचन दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं। मतलब आप सब सारे काउंट करके देख सकते हो, कितना सारा करेंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा। आपको ये पीडीएफ के रूप में मैं सारी डिटेल इसकी पूरी पीडीएफ के रूप में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, इसी लेक्चर के नीचे आपको पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा, आराम से आप वहां से देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गणित की। गणित की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो हिंदी है, अब ये हिंदी की तैयारी कैसे होगी, हिंदी की तैयारी के लिए मैं आपको साथ ही साथ किताबों के बारे में बता दे रहा हूँ। देखिए किताबों के बारे में अगर देखा जाए तो हरदेव बाहरी की किताब इस मामले में सबसे अच्छी मानी जा सकती है। हरदेव बाहरी हिंदी की बहुत ही अच्छी किताब जो है हरदेव बाहरी की यहाँ पर आ सकती है, आप इसको ले सकते हैं। इसके अलावा ये बहुत मतलब ये तो एक स्टैंडर्ड वाली बुक हो गई। इसके अलावा आप जो है आप ल्यूसेंट ले सकते हैं, ल्यूसेंट की किताब ले सकते हैं। इसके अलावा आप दृष्टि पब्लिकेशन की बुक आती है उसको ले सकते हैं, ठीक है। या फिर आप यूथ पब्लिकेशन की एक बुक आती है हिंदी की, यूथ पब्लिकेशन, यूथ पब्लिकेशन, इसकी बुक आप ले सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन आराम से जो है इसमें सॉल्व करे जा सकते हैं, इसमें पाया जा सकता है इसको, ठीक है। आदित्य पब्लिकेशन आदि भी ले सकते हैं आप। गणित, हाँ एक और बात मैं बता दूं, अगर आप आदित्य पब्लिकेशन की किताब ले रहे हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि इसमें थोड़ी सी गलतियां, क्वेश्चन स्टैंडर्ड के बहुत सारे हैं, क्वेश्चन आए हुए बहुत सारे इसने कवर किए हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत अच्छे से कवर किए हैं, लेकिन उसके एक्सप्लेनेशन में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गलती है, तो आप उसको सावधानी पूर्वक यूज़ करिए। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप सीधा मुझसे पूछ सकते हैं। गणित की बात करते हैं, राजस्व में, राजस्व और चकबंदी में उसी प्रकार से पेपर आए हैं, हमने आपको पहले दिखाया है। इसमें ऐसे प्रश्न होंगे जिसमें उम्मीदवार के मौलिक गणित के प्रश्न हल करने की योग्यता तथा गणित के प्रतिशत अनुपात तथा समानुपात और औसत संख्याओं पर संक्रियाएं, क्षेत्रफल, क्षेत्रमिति, समय, दूरी, लाभ, लाभ हानि, संख्याओं पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे। कार्य समय का क्वेश्चन होगा, इसके ऐसे प्रश्न होंगे, ठीक है। और इसमें जो लेवल है वो उत्तर प्रदेश की जो हाई स्कूल है उसके अकॉर्डिंग होगा। तो आपको मैं बता दूं कि अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड को लेकर के चलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो भी यूपी का टेंथ स्टैंडर्ड लेकर चलेंगे तो बहुत ही बेहतरीन रहेगा आपके लिए, ठीक है। बाकी अंकगणित की हम बात कर लेते हैं, इसमें क्या क्या आएगा। अंकगणित और सांख्यिकी से जो चैप्टर आ रहे हैं आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे संख्या पद्धति होगी यानी नंबर सिस्टम, प्रतिशतता होगा, लाभ हानि होगी, सांख्यिकी होगा, आंकड़ों का वर्गीकरण है, बारंबारता है, बारंबारता बंटन है, सारणीयन, संचयी बारंबारता, ये सब आपको बहुत अच्छे से करना होगा। प्रीवियस ईयर पेपर के अकॉर्डिंग इसको करना होगा। मैंने आप लोगों को प्रीवियस ईयर पेपर भेज भी दिया है, आप उससे यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। आंकड़ों का निरूपण, दंड चार्ट, पाई चार्ट, आयत चित्र, बारंबारता बहुभुज, केंद्रीय माप, समांतर माध्यिका, है ना। तो ये सब चीजों से आपको बहुत अच्छे से संपर्क रखना पड़ेगा। और ये जो संपर्क आप रखेंगे तो इस इसी से आपका जो है सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो सॉल्व होंगे। और मैं आपको बता दूं, बहुत ज़्यादा कठिन यहाँ पर गणित नहीं आने वाली है, लेकिन क्योंकि अब आपको मालूम है कि इसमें इंटरव्यू नहीं होना है तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत लेवल जो है इसका बढ़ाया जाए। तो आप इससे भी बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होएगा कि इसका लेवल बढ़ाया जा रहा है या नहीं बढ़ाया जा रहा है, इससे बहुत ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। सभी को मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, किसी को भी बहुत ज़्यादा परेशान होने की जरूरत इसमें नहीं है। बीजगणित की बात कर लेते हैं तो लघुत्तम समापवर्त, महत्तम समापवर्त और उससे संबंधित युगपत समीकरण, द्विघात समीकरण, गुणन, क्षेत्रफल और क्षेत्रफल प्रमेय से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। रेखा गणित की बात करते हैं तो इसमें पाइथागोरस प्रमेय है, त्रिभुज, आयत, वर्ग, समलंब, समांतर चतुर्भुज, समचतुर्भुज के परिमाप तथा क्षेत्रफल और वृत्त की परिधि एवं क्षेत्रफल से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका जो है मैथ्स का है। मैथ्स के लिए मैं आपको बता दूं, आप आर एस अग्रवाल ले सकते हैं अच्छे से, ठीक है। R S Agarwal, R S Agarwal की बुक आप लेकर के फॉलो कर सकते हैं। तमाम सारी किताब आती है, यूथ पब्लिकेशन की आप बुक लेकर के इसको फॉलो कर सकते हैं। ल्यूसेंट जो है लेकर के आप फॉलो कर सकते हैं इसमें, ठीक है। इसके अलावा जो है मैं आपको बता दूं कि इसमें जो हमारे मैथ्स के फैकल्टी हैं मिस्टर ankur sharma सर, Ankur Sharma sir जो हैं ये बहुत ही एक्सपीरियंस्ड हैं इन सब मामलों में, रेलवे हो चाहे लेखपाल हो चाहे fci हो, इन सब मामले में बहुत एक्सपीरियंस है वो, fci में प्रेजेंटली वर्किंग भी हैं, ठीक है। तो ये इनके पास बहुत अच्छा अनुभव है, ये आपको बहुत अच्छे से एक एक चीज़ बिल्कुल एकदम सरल भाषा में, एकदम हिंदी में सरल भाषा में, इतना कि आपको कहीं दोबारा किसी किताब की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना बेहतरीन तरीके से आपको यहाँ पर समझा देंगे। आप हमारे चैनल पर इसको देखेंगे लगातार, हम इसकी क्लासेज जो है वो शुरू करने वाले हैं। इसके अलावा आप इन बुक्स की भी सहायता ले सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन इसमें से आते हैं, आप डायरेक्ट जो है कॉन्टैक्ट करिए ankur sir को, वो तुरंत आपको सोल्यूशन देंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। सामान्य ज्ञान की बात कर लेते हैं तो इसका जिम्मेदारी एक बार मैं फिर से उठाऊंगा, हिंदी के साथ साथ सामान्य ज्ञान की भी पूरी जिम्मेदारी मैं उठाने का प्रयास करूंगा। और सामान्य ज्ञान में देखते हैं, देखिए इस, इस प्रश्न पत्र के इस भाग का स्तर ऐसा होगा जैसा कि किसी भी इंटरमीडिएट योग्यता रखने वाले व्यक्ति की से आशा की जाती है। अब इसमें सामान्य विज्ञान है, राष्ट्र तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं हैं, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राजव्यवस्था, अर्थव्यवस्था, विश्व भूगोल एवं जनसंख्या, सामान्य विज्ञान के प्रश्न होंगे, दैनिक अनुभव के कुछ प्रश्न होंगे, प्रेक्षण से संबंधित कुछ प्रश्न होंगे, विज्ञान से संबंधित, ठीक है, विज्ञान के सामान्य प्रबोध की जानकारी पर कुछ प्रश्न होंगे, इस जिसकी की किसी सुनिश्चित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है जिसने किसी वैज्ञानिक विषय का अध्ययन नहीं किया है। देखिए ऐसा है कि टेंथ स्टैंडर्ड इसमें रखा गया है तो माना जाता है कि दसवीं तक तो सभी ने विज्ञान पढ़ा है और दसवीं तक के व्यक्ति ने जितना विज्ञान पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर साइंस पूछा जाएगा, तो उसके लिए आप बेफिक्र रहिए। और बाकी जो इतिहास भूगोल है ये सब भी विश्व और भारतीय इतिहास भूगोल के हिसाब से सारी चीजें पूछी जाएंगी, जनसंख्या को लेकर के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एक चीज और ध्यान रखनी है कि सामान्य ज्ञान में यहाँ पर आपसे अगर सपोज that history का क्वेश्चन है तो एक तो वर्ल्ड हिस्ट्री पूछी जा सकती है, एक आध क्वेश्चन हो सकता है कि वर्ल्ड हिस्ट्री का आ जाए, या फिर इंडियन हिस्ट्री हो सकती है, और इंडियन हिस्ट्री में हो सकता है आप यूपी के हैं तो आपसे यूपी का इतिहास भी पूछा जा सकता है, ठीक है। हाँ, ये इस चीज़ का ध्यान रखना है। ऐसे आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए उत्तर प्रदेश से पहले उत्तर प्रदेश का और कौन कौन सा नाम था, तो ये उसका इतिहास का एक क्वेश्चन आ गया और आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। भारत के इतिहास के अंतर्गत देखिए मैंने आपको बताया, इसके अंतर्गत आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक पक्षों की व्यापक जानकारी पर ध्यान देना होगा, ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ लेना चाहिए। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, भारतीय स्वतंत्रता से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी आप ऐसे समझ लीजिए अठारह से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक आपको पूरा यहाँ पर पढ़ना है। 1885 से लेकर के मॉडर्न हिस्ट्री का यहाँ पे काफी अच्छा क्वेश्चन आता है। राष्ट्रीयवाद वाद का अभ्युदय, राष्ट्रीयवाद यानी कि नेशनलिज्म का जो कह सकते हैं कि वो अभ्युदय हो रहा है, उदय हो रहा है, और स्वतंत्रता प्राप्ति के बारे में जो सामान्य जानकारी वो सब यहाँ पर कवर हो जाएगी। इतने में से आपको ये सारी चीजें अच्छे से तैयार रखनी चाहिए अपने लिए। राज्य व्यवस्था की बात करते हैं, पॉलिटी की बात करते हैं और अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, तो इसके अंतर्गत भारतीय राज्य व्यवस्था यानी कि इंडियन पॉलिटी, भारतीय संविधान यानी कि आपका ये जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, पंचायती राज बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक दो क्वेश्चन जरूर आएंगे क्योंकि ग्रामीण प्रवेश से रिलेटेड होता है तो यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएंगे। सामुदायिक विकास कार्यक्रम, भारत की अर्थव्यवस्था और नियोजन प्रणाली से संबंधित कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं। पंचवर्षीय योजना वगैरह यहाँ पर बहुत मायने रखती हैं, तो इस पंचवर्षीय योजना वगैरह को अच्छे तरीके से, फाइव ईयर प्लान वगैरह जो हैं इनको अच्छे तरीके से आपको ध्यान से तैयार कर, तैयारी करनी है। और आप बेफिक्र रहिए, हम हैं आपके साथ, मैं हूं आपके साथ। अब मैं आपके लिए ज़बरदस्त क्लासेस इसके लिए लेकर के आने वाला हूं। बहुत सारे लोग इतनी सारी किताबें नहीं खरीद सकते हैं, डोंट वरी, यहाँ पर आपसे क्लास की कोई फीस नहीं ली जा रही है, फ्री में हम तैयारी करा रहे हैं। सुबह से शाम तक लगातार आपके लिए हम यहाँ पर उपस्थित रहेंगे और ज़बरदस्त तरीके से इसकी तैयारी कराएंगे। विश्व भूगोल की भी हम बात कर ले रहे हैं यहाँ पर। जनसंख्या केवल विषयों में केवल विषयों की सामान्य जानकारी चाहिए, आ, मतलब आपको ग्रामीण जनसंख्या थोड़ी सी ध्यान रखनी है, ठीक है। जैसे आपसे पूछा है कि भारत में बताइए कुछ कुल गांव की संख्या कितनी है, ऐसे करके क्वेश्चन आ सकते हैं। या फिर पूछा सकता है ग्रामीण जनसंख्या इंडिया में कितनी है, या उत्तर प्रदेश में ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, उसमें महिलाओं का अनुपात कितना है, पुरुषों का अनुपात, ऐसे करके कुछ क्वेश्चन आएंगे। ये सारी चीजें आपको जनसांख्यिकी में आराम से मिल जाएगी, ठीक है। इसमें भारत के भूगोल में आपको कुछ भौतिक, पारिस्थितिकी और आर्थिक सामाजिक जनांकी विषयों पर विशेष बल दिया जाएगा, यही मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया। उपरोक्त विद्यार्थियों के उपरोक्त की सामान्य जानकारी अभिज्ञा विशेषता विशेषता उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में अपेक्षित है। तो मैंने आपको बता दिया, सारी चीजें जो आपसे पूछी तो जाएंगी, लेकिन यूपी के कॉन्सेप्ट में भी आपको इसको ध्यान रखना है, यूपी के कॉन्सेप्ट में, ठीक है, स्पेशल यूपी में आपको ध्यान रखना है इस सब चीजों को। अब बात कर लेते हैं डिटेल वाइज की कहाँ से कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो भूगोल से अगर देखा जाए तो भूगोल से आपके करीब करीब ग्यारह क्वेश्चन आपके यहाँ पर आ रहे हैं, जिसमें नदी, खनिज, ब्रह्मांड, आर्द्रभूमि, प्रायद्वीपीय भारत, है ना, फिजिकल इंडिया एक तरीके का है, पूरे पूछा रहा है यहाँ पे। राज्य व्यवस्था से देखा जाए तो करीब दस क्वेश्चन आ रहे हैं आपके। अर्थव्यवस्था से देखा जाए तो करीब दस क्वेश्चन आ रहे हैं। भौतिक विज्ञान से देखा जाए तो सात, रसायन विज्ञान से छह, जीव विज्ञान से छह। और इसके यहाँ पे मैंने कुछ चैप्टर भी आपको लिख करके दे रखे हैं, आप इन पे भी खास तौर पर ध्यान रखेंगे। ये सब चीजें आपको कोई भी किताब से आप पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर आपको उसका ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं। आधुनिक इतिहास जो है उससे संबंधित बारह क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मध्यकालीन चार, चार यहाँ से प्राचीन काल, कला संस्कृति से चार और उत्तर प्रदेश की संस्कृति से दो चार क्वेश्चन यहाँ पे जो कि गीत, वाद्ययंत्र और लोकगीत वगैरह के रिलेटेड हैं, ये सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ इसकी जानकारी, इसकी तैयारी कैसे होगी। तो इसकी तैयारी के लिए आप कोई भी नॉर्मल जीएस की बुक ले सकते हैं, जो नॉर्मल कोई भी जीएस की बुक ले सकते हैं आप, जो है अरिहंत पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं। इसके अलावा आप यूथ पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, दृष्टि की ले सकते हैं आप, ठीक है, पूजा पब्लिकेशन की भी बुक आती है, ये भी अच्छी है, आप ले सकते हैं। तो ये सारी क्वेश्चन पेपर्स आप आराम से जो है लेकर के पढ़ सकते हैं, ल्यूसेंट ले सकते हो। सबसे बढ़िया ये रहेगा कि आप जो है हमारे चैनल पे कंटिन्यू रहिए, मैं आपको सारी चीज़ें कवर कराऊंगा, जितनी चीज़ें यहाँ से यहाँ तक आपको दी हुई हैं ये सब मैं कवर कराऊंगा। आपको बस हमारे साथ बने रहना है, किताब खरीदने की आपको कोई ज़रूरत उम्मीद है कि नहीं पड़ेगी, पीडीएफ वगैरह सब यहाँ से हम प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। ओवरऑल यहाँ से सारी चीज़ें आपको मिलने का पूरी तैयारी हम लोग कर रहे हैं। करंट अफेयर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। करंट अफेयर्स अभी तक करंट अफेयर्स जो है यहाँ पर देखा जाए तो कई लोग करंट अफेयर्स को सेकेंडरी मान लेते हैं, नहीं ऐसा नहीं है। करंट अफेयर्स के कई सारे क्वेश्चन आएंगे, आप देख रहे हैं। पुरस्कार से पांच क्वेश्चन यहाँ पर आ रहे हैं, खेल से आपके चार क्वेश्चन आ रहे हैं, रचना एवं रचनाकार से क्वेश्चन आ सकते हैं, परियोजनाओं से देश के वर्तमान राष्ट्रपति प्रधानमंत्री यानी कि जो अच्छे पोस्ट पर लोग हैं जो उनसे पूछा सकते हैं, ओलंपिक से संबंधित दो तीन क्वेश्चन या जो खेल से संबंधित क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं।
मिसलेनियस में स्टैटिक जीके वगैरह का जो हिस्सा है वो आपसे पूछा सकता है, ग्यारह क्वेश्चन करीब उससे आए हैं। ये सब जो हम एनालिसिस बता रहे हैं ना, पीछे जो चार क्वेश्चन पेपर हैं, दो चकबंदी लेखपाल और दो राजस्व लेखपाल, ये को जो पेपर हुए थे first second shift, first second shift, इससे चार क्वेश्चन में, चार पेपर में सोचिए इतने क्वेश्चन इस तरीके से आए हैं। तो ऐसे ही आएंगे आपके एग्जाम में, ये ध्यान रखना है। भारत की जीडीपी वर्तमान जो है, है ना, जितनी भी हैं एमएसपीज वगैरह, जयंती जैसे आज बाईस तारीख है तो आपको मालूम है आज कौन सा दिन है, है ना, आपको मालूम होना चाहिए आज कौन सा दिन है, आज पृथ्वी दिवस है। इसी तरीके से जो है आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आगे जो है चुनाव से संबंधित है, वर्तमान चुनाव से संबंधित है, जनसंख्या से संबंधित है, है ना, वर्तमान उत्पादन से संबंधित है, कौन टॉप पे है, जैसे गेहूं का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, चावल का उत्पादन करने वाला सर्वाधिक शीर्ष पर राज्य कौन सा है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऑपरेशन, कुछ विशेष प्रकार के ऑपरेशन हैं तो उनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है, ओके। तो करंट अफेयर्स के लिए आप हमारे डेली करंट अफेयर्स को विजिट करिए, देखते रहिए इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें, और ये जो मिसलेनियस हैं ये भी हम कन्वर्ट कराएंगे और किसी भी जीएस बुक में आसानी से आपको इसको मिल जाते हैं। अब ये है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, ये है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, खास बात यहाँ पर ये है। देखिए ग्राम समाज एवं ग्राम विकास की अगर हम बात करते हैं तो राजस्व कह सकते हैं लेखपाल में अगर देखा जाए तो इसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है और कई लोग इसी की तैयारी जो है वो ध्यान से नहीं करते हैं। हालांकि इसकी जो किताबें हैं वो भी मार्केट में बिल्कुल कम है, है ना। इसमें अब क्या क्या चीजें आएंगी पहले ये देख लेते हैं। ग्राम विकास भारतीय संदर्भ में ग्राम विकास कार्यक्रम, ग्राम विकास योजनाएं एवं प्रबंधन, ग्राम विकास शोध एवं प्रणाली, ग्रामीण स्वास्थ्य एवं योजनाएं, ग्रामीण सामाजिक विकास, ग्राम विकास और भूमि सुधार, इनसे संबंधित क्वेश्चन जबरदस्त तरीके से बेटा यहाँ पे पूछे जाएंगे। और ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित जो बिंदु हैं, जैसे कि जमीन की किस्म कैसी होती है, मतलब किस किस प्रकार की जमीन है, फसलों के प्रकार आपसे पूछे जा सकते हैं, जमीनों की श्रेणियां पूछी जा सकती हैं, जरीब पूछे जा सकते हैं, सिंचाई के साधन, जमीन के क्षेत्रफल से संबंधित, जैसे जो प्रणाली यूज होती है हेक्टेयर, एकड़, बीघा, बीघा, है ना, ये सब जो क्वेश्चन होते हैं। कन्वर्जन पूछा जा सकता है, एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं, ऐसे करके कन्वर्जन पूछे जा सकते हैं, ठीक है, बीघा वगैरह, गज वगैरह सब आपसे पूछा जा सकता है। इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आता है, ये आपको ध्यान रखना है। कैसे क्वेश्चन आए यहाँ पर देखिए, पंचवर्षीय योजना संबंधित इससे चार क्वेश्चन आए हैं। शस्योत्पादन या फलोत्पादक जो है, शस्योत्पादन मतलब फसल उत्पादन संबंधित या फलोत्पादक से अगर देखा जाए तो इसकी प्रजाति को लेकर के कौन सी फल किस प्रजाति का है, कौन सी फसल किस प्रजाति का है, चावल की प्रजाति, गेहूं की प्रजाति, ऐसे करके पूछा सकते हैं। रोग पूछे जा सकते हैं उनमें, ठीक है, और ये गुणवत्ता से संबंधित और बीज रोपण से संबंधित ऐसे करके क्वेश्चन पूछा सकते हैं। तो कुल मिलाकर के आठ दस क्वेश्चन आपके ऐसे बनते हैं। इसके अलावा भू राजस्व प्रणाली, जैसे प्राचीन समय से लेकर के अभी के समय तक की भू राजस्व प्रणालियां जो हैं, जैसे अब देखिए अंग्रेजों के समय में भू राजस्व प्रणाली अलग थी, अभी भू राजस्व प्रणाली अलग है, तो ऐसे करके तमाम सारी भू राजस्व प्रणालियां आपको देखने को मिलेंगी। प्राचीन समय में अलग थी, तो ये सब पढ़ने के लिए आपको जरूरी है। कृषि एवं सिंचाई तकनीकी जो है, तमाम तरीके की टेक्निक्स हैं सिंचाई की। जैसे आपको मैं सिंचाई की बताऊं कि वो एक होता है ना फुहारा तकनीकी होती है जिसको स्प्रिंकलिंग टेक्निक बोलते हैं, वो सब यहाँ पे क्वेश्चन पूछे आ सकते हैं। मिट्टी से संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं, किस किस प्रकार की मिट्टी है, कौन सी फसल कब काटी और बोई जाती है, इससे क्वेश्चन आएगा। और ग्रामीण परिवेश से संबंधित कुछ क्वेश्चन आपसे जरूर पूछे जाएंगे। तो ये ग्रामीण विकास से संबंधित आपके यहाँ पर पैटर्न मैंने आपको बताया। तो इससे संबंधित सारे प्रश्न जो है आपको तैयार करने चाहिए। जहां तक मुझे लगता है कि जहां तक मुझे लगता है कि इसकी अगर बुक्स की बात करते हैं तो कोई स्पेसिफिक बुक जो है यहाँ पर है नहीं, इसकी तैयारी कम देखने को मिलती है, कहीं इसकी किताबें भी ज़्यादा नहीं मिलेंगी, लेकिन फिर भी आप जो है इसकी किताब की तैयारी अलग अलग तरीके से आप कर सकते हो, अलग अलग जगह से अलग अलग तरीके की तैयारी कर सकते हैं। कहाँ कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए और यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इसको भी देख सकते हो। ठीक है, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, सब इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं कि दृष्टि जो है उसमें, या इससे अच्छा मैं आपको बता दूं, वाणी, परीक्षा वाणी की जो है किताब आती है, परीक्षा वाणी की किताब आती है आ, आपका जो है कृषि से संबंधित, कृषि से संबंधित परीक्षा वाणी की किताब आती है, आप इसे लेकर के अच्छे से पढ़ सकते हो। ठीक है, जनसंख्या वगैरह के लिए या फिर सेंसस वगैरह के लिए, हाँ जो बोला जा सकता है, तो उसमें भी आप आ, परीक्षा मंथन वगैरह ले सकते हैं, परीक्षा मंथन ये किताब आप ले सकते हैं, परीक्षा वाणी भी ले सकते हैं आप इसमें। ठीक है, अरिहंत की भी आप किताब इसमें ले सकते हैं। तो ये सबसे आपका ये कवर हो जाएगा, कृषि वाला क्षेत्र जो है ये कवर हो जाएगा। इसके अलावा इससे संबंधित सारे जितने भी क्वेश्चन हैं वो भी मैं स्वयं कवर कराऊंगा। तो अब आप अब आप देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मैंने क्लियर करके यहाँ पे बता दी हैं, एक एक चीज़ आपको क्लियर करके बता दी है कि कहाँ से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं, ये सब चीज़ें हमने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया है। तो एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि इसकी सबकी तैयारी कैसे होगी। इसकी तैयारी करने के लिए देखिए, हिंदी का सेक्शन जो है, सामान्य ज्ञान का और ग्राम समाज का जो सेक्शन है, ये मैं यानी कि Virad Dubey ये आपका जो है लेक्चर लेंगे। डेली बेसिस पे आपको ये लेक्चर मिलेंगे। बहुत शीघ्र इसका पूरा शेड्यूल आपके पास जल्दी ही आपको मिलने वाला है। और अगर आप इनसे संबंधित कोई भी जानकारी और ज़्यादा चाहते हैं तो आप मुझे पर्सनली जो है वो eight nine five three five nine five six eight seven ये नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप इस पे आकर के सीधा जो है मुझसे अपना नाम और अपना नाम के साथ साथ लेखपाल ऐसे लिख करके, नाम और लेखपाल ये दो चीज़ें लिख करके आप मुझे मैसेज करेंगे तो मैं आपको सारी डिटेल देने की संभावना रहेगी। और आपको एक ग्रुप बनाया हुआ है मैंने, एक पूरा ग्रुप बनाया हुआ है, आप मुझे टेलीग्राम में भी सर्च कर सकते हैं इसी नाम से, विरद नाम से, V I R A D, Virad नाम से आप सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी मुझसे जुड़ सकते हैं इस नंबर के साथ, और यहीं पर सारी पीडीएफ, सारी स्टडी मटेरियल इनमें सब में आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, टेलीग्राम में भी और इस कॉन्टैक्ट नंबर में भी। तो जिससे कि जितनी भी सारी चीज़ें हैं जो आगे हम लोग क्या शेड्यूल करने वाले हैं, सब कुछ यहाँ पर आपको जानकारी इसी पे मिलेगी। इसलिए ज़रूर आप इनसे जुड़ जाइए, निश्चित रूप से आप इनमें अपने आप को जोड़ लीजिए जिससे कि आपको सारी सहायता मिल सके, ठीक है। ये ये काम सब लोग जल्दी से जल्दी करिए। अब रही बात कि आपका एग्जाम कब होगा, तो लॉकडाउन खुलने के बाद पूरी उम्मीद है हमें कि इसका एग्जाम जो है वो जल्दी से जल्दी हो जाएगा लॉकडाउन खुलने के बाद। लेकिन लॉकडाउन खुलने के बाद ये कब होगा ये तो मुझे भी नहीं मालूम है। उम्मीद है कि जल्दी ही ये पेपर होंगे। तैयारी करके रखिए सब लोग, बने रहिए हमारे साथ। किसी को कोई जानकारी चाहिए तो नंबर जो मैंने बताया है आप वहां से मुझसे बात कर सकते हैं। तैयार रहिए जबरदस्त तरीके से, और हमें ये एग्जाम, सबका एग्जाम ये क्वालिफाई करा के रहना है जितने लोग यहाँ पर जुड़ेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you and good bye.